वेलकम टो अजयार्ट स्ट्रेंट्स इस वीडियो में हम देखेंगे इससे पहले मैंने बॉय के रियालिस्टिक हैर पर टुटोरियल बना रखा है अगर आपने अभी तक नहीं देखा और देखना चाहते हैं तो उपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या फिर निचे डिस्क्रिप्शन में भी उन वीडियो की लिंक देख दी है तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरे हेर्स ड्रो करने के लिए मैं क्यामलिन की सॉफ्ट चार्कूल पैंसिल यूज़ करूँगा तो सबसे पहले आपको अपने फोटोग्राफ के अकोडिंग आउटलाइन डो करने है यहाँ पर मैंने आउटलाइन पहले से कंपलीट करके रखी है और सबसे पहले मैं बालों में चार्कूल पावडर ओफ्ट कर रहा हूँ मँखाँ जो तोसते फिर अचिछान कि अच्छूलाइन झाहसे में Wanna उे खचिखे है क fluffy पावडर कर देक वावडर को बीटते पफ़्यक्षा्ट मारिभिंडब में च्पिए, प्सक्मर इंते आप चार्कूल पाड़र को अप्ट करने के बाद बहुत ही लाइट प्रेशर के साथ मैं हेर की डायरेक्शन में श्ट्रॉक दे रहा हूँ दोस्तो हेर बनाते वक्त सबसे ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको फोटो को अफजर करके श्ट्रॉक हेर के डायरेक्शन के अकोडिंग ही देने है अगर आपको सुन्दर हेर ड्रो करने है तो सेडिंग से ज्यादा ध्यान आपको श्ट्रॉक पर देना पड़ेगा तो बहुती लाइट प्रेसर के साथ स्ट्रॉक दीजिए और हेर के डायरेक्शन के अकोडिंग स्ट्रॉक दीजिए प्राइट । अब ब्लेंडिंग के लिए मैं यहां पर ब्रस यूज़ कर रहा हूँ हेर के अंदर पैंट ब्रस से काफी अच्छी ब्लेंडिंग हो जाती है और ब्लेंडिंग अच्छे से हो उसके लिए सबसे ज़रूरी बात यह है कि आपने स्ट्रॉक लाइट प्रेसर के साथ दिये हो अगर आपने लाइट प्रेसर के साथ पैंसिल स्ट्रॉक दिये होंगे तो ही ब्लेंडिंग अच्छे से होगी प्लैंडिंग करने के बाद फिर से वापिस में पैंसिल श्ट्रॉक दे रहा हूँ क्यूंकि Camlin की soft charcoal pencil दूसरी charcoal pencil के मुकाबले थोड़ी सी कम dark होती है तो मुझे dark value पाने के लिए ये process कम से कम 2-3 बार करने पड़ेगी अगर आपके पास कोई अच्छी quality की dark pencil है तो इस process को आप एक या दो बार में ही complete कर सकते हैं कर दो यहां पर highlight के लिए में Tombow Mono Zero Eraser का यूज़ कर रहा हूँ आप चाहे तो Pencil Eraser का भी यूज़ कर सकते हैं और दोस्तो highlights भी आपको अपने photographs के according ही देनी है तो दोस्तो इस process के साथ मैंने hair का जूड़े वाला हिस्सा complete कर दिया है और Sam इसी process को यूज़ करते हुए मैं पूरे hair बनाऊंगा तो अब मैं वीडियो को fast forward कर रहा हूँ तो अब मैं मैं वीडियो साह के रहा हूए मैं जे वीडियों इन है अपक्पवरा वीडियों रहा हुआ है झाल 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 तो बस इसी प्रोसेस के साथ आपको hair draw करने हैं जिस direction में हैं उसी direction में आपको stroke लगाने हैं उसके बाद paint brush से blending करना है और फिर eraser से highlight करना है तो दोस्तों उम्मेद करता हो कि ये वीडियो आपको पसंद आए और इसी प्रकार से drawing tutorials regular देखना चाहते हैं और drawing सिखना चाहते हैं तो अजायार्ट चानल को सब्सक्राइब कीजिए और pass में दिये गए bell icon को press कीजिए ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए धन्यवाद